हाँ जी, कितना beautiful people welcome to another day and a Sunday vlog of course आज संडे है तो मुझे अर्ली स्टार्ट करना पड़ता है। तो morning 10 A M we open our restaurant तो उसके लिए मैं मेक श्योर किया कि टाइम पे निकलूँ। अर्ली मॉर्निंग है आज तो जैसे ही रेस्टोरेंट में पहुँचा मैंने लैपटॉप खोला और रेस्टोरेंट सेटअप करना स्टार्ट किया। और देख सकते हैं आप लाइट्स ऑन करके फिर मैंने पार्ट लगाया हमारा। और उसके बाद बहुत ज़्यादा मिज़म प्लास था तो वो भी रेडी करना था टाइम पे because breakfast के लिए भी रश आता है, उसके बाद इमीडिएटली लंच भी रश आता है। तो वो दोनों एक्सपेक्टेड था तो उन दोनों को हैंडल करने के लिए मैंने फटाफट मिज़म प्लास करना स्टार्ट किया मेरा। उसके बाद जैसे ही मैंने हमारे छोले, राजमा और दाल मखनी तीनों चढ़ा दिया कुकर में, मैंने चेरिश की मेरी कोल्ड कॉफ़ी। आज कोल्ड कॉफ़ी एक्स्ट्रा चिल्ड मैंने बनाई थी और एक्स्ट्रा स्ट्रॉन्ग बनाई थी because of course early morning है तो मुझे एक्स्ट्रा बूस्ट ऑफ कैफीन चाहिए था। उसके बाद और गर्मी बहुत ज़्यादा किचन में बढ़ रही थी तो थोड़े टाइम बाद फिर मैंने एक और एक स्पेशल ड्रिंक पी, ऑरेंज सोडा पिया मैंने। ये ईरानी कैफ़े का होता है तो सिर्फ उधर ही मिलता है, तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा डिफरेंट होता है, तो वो मैंने चेरिश किया। आज बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी, प्लस किचन में हीट बढ़ जाती है, of course five to fifteen degrees तक किचन में हीट बढ़ जाती है, तो उसको भी काउंटर करना होता है। उसके बाद हमें ऑर्डर्स आना चालू हो गए थे, हमारे गेस्ट्स जो थे आ चुके थे, प्लस जोमेटो के ऑर्डर्स भी चालू थे। उसके बाद हमारे टेक अवे कंटेनर्स मैंने रेडी किए। टेक अवे कंटेनर्स हमारे जो होते हैं उन पे स्टिकर लगा के, उन पे जो सिल्वर फॉइल का लाइनर लगा के रेडी किया मैंने। उसके साथ ही साथ हमें और ऑर्डर्स आना चालू हो गए थे। अभी गर्मियां हैं तो लोग लस्सी भी चेरिश करना चाहते हैं, तो वो भी थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में चलती है। उसके बाद बीच में मुझे ब्रेक मिला तो मैंने जो नया टीवी शो मैं बिंज वॉच करने की कोशिश कर रहा हूँ वो थोड़ा सा चेरिश किया। ऑफकोर्स ज़्यादा टाइम नहीं मिला मुझे, barely a quarter of episode देख पाया मैं। उसके बाद फिर से रश आ गया था हमारे रेस्टोरेंट में, तो यही मैं थोड़ा सा कैचअप करने की कोशिश कर रहा था। न्यू एपिसोड तो नहीं कह सकता because ये सीरीज़ ऑलरेडी पूरी ख़त्म हो चुकी है, बट स्टिल मैंने ट्राई किया। उसके बाद हमारा जो मिज़म प्लास था वो फुल क्वांटिटी में बनाने के लिए फिर हमें हमारा मसाला का जो बेस होता है वो भी बनाना था, तो वो भी बना रहा था मैं। साथ ही साथ उसे टाइम लगता है बनने के लिए, तो बीच में मैंने मेरा लंच चेरिश किया। और उसके बाद ऑफकोर्स जैसे ही इवनिंग हिट करने लगी, इवनिंग क्लोज आने लगी, हमें ऑर्डर्स भी आना चालू हो गए थे। Orders of course dinner rush बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेड था, लेकिन आज जो हमारा इवनिंग का डिनर रश था वो थोड़ा सा लेट आया। तो इवनिंग पार्ट लगाने के बाद थोड़ा सा फ्री टाइम मिला था मुझे, तो ऑफकोर्स मिज़म प्लास रेडी करने में हमें जो है वो टाइम बहुत इंपॉर्टेंट था और हमें टाइम मिल गया मिज़म प्लास फिनिश करने का। तो अभी यहाँ मैं हमारे जो ड्राई मसालाज है वो डालने के बाद हमारे बेस को मिक्स कर रहा हूँ और फिर इसमें बाद में डलेगी हमारी tomato sauce. Tomato sauce basically सिर्फ टमाटो पेस्ट होती है हमारी, वो डलेगी इसमें। तो जो टमाटो प्यूरे होती है वो डलने के बाद इसे और कुक किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं अभी इसमें मैं टमाटो प्यूरे डालूंगा और फिर उसे अच्छे से कुक करूँगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये जो पूरा प्रोसेस होता है बिकॉज़ ये बेस ग्रेवी हर ग्रेवी का बेस जो होता है हमारा वो होती है। तो इसके लिए इसे प्रॉपर कुक करना प्रॉपर स्टोर करना, हर एक स्टेप इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। आप देख सकते हैं मिक्सिंग पूरा भुनना इसे ऑयल क्वांटिटी मसालास की क्वांटिटी जो भी हर स्टेप इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ये मसाला हमने फिनिश किया, उसके बाद ऑफकोर्स ऑर्डर्स आना चालू हो गए थे। डिनर रश हिट कर गया था हमें, थोड़ा सा लेट किया, लेकिन जो संडे का डिनर होता रश होता है, वो अनबेरेबल होता है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है उसे कवर अप करने में बिकॉज़ बहुत ज़्यादा रश आता है and of course restaurant full हो जाता है। एंड थैंकफुली मैं सबको थैंक यू कहना चाहता हूँ, जो भी कस्टमर्स हमारे, जो भी गेस्ट्स आते हैं, जो भी हमें सपोर्ट uh, करते हैं by coming into our restaurant और ordering from us thank you so much to everyone because आप लोगों के वजह से ही है हमारा रेस्टोरेंट और फिर डिनर रश फिनिश करने के बाद ऑफकोर्स थोड़ा लेट हो गया था, आज संडे डिनर रश था तो उसको फिनिश करने के बाद रेस्टोरेंट क्लोज किया। And thank you so much for watching beautiful people hope to see you soon again.